एक तो कल एक बात का ठीक उत्तर नहीं हुआ था, ये जो अच प्रत्याहार जब हम बनाते हैं, ये अच प्रत्याहार जब बनाते हैं तो ये बीच में जो ग, क और ण आते हैं ना, इनको अच के अंतर्गत क्यों नहीं समाविष्ट किया जाता? अच प्रत्याहार बोलने से इन वर्णों का ग्रहण क्यों नहीं होता? तो इसमें तीन उत्तर दिए जाते हैं। एक तो आचार्य का व्यवहार से, आचार्य के आचार से, आचार का मतलब आचरण से, आचरण का मतलब व्यवहार। जो सूत्रों में आचार्य ने जो आ, वो जो रचना की है, जैसे उणादव बहुलम उन्होंने सूत्र बनाया, तो उणादव बहुलम में ये णय को अच यदि मानते होते, णय को यदि अच मानते होते तो कौन सी करते आचार्य जरूर, ठीक है ना। त्रिषि मृषि कृषे काश्यपस्य, त्रिषि मृषि कृषे, यदि क को अच में मानते होते तो ई को ई को यह करते होते। तो जैसे ई को यह नहीं किया, ऊ को वह नहीं किया, ण के पर रहते, तो इससे पता चलता है कि आचार्य इनको अनुबंधों को, ये जो ण क ग अनुबंध हैं, इनको अच प्रत्याहार में समाविष्ट नहीं करते। एक तो आचार्य सीधी तरीके से बात कहते हैं, ये होती है, ये नहीं होती, ये होती है, ये नहीं होती है। और कुछ कुछ आचार्य इशारों में भी बात कहते हैं, कुछ प्रयोग कर देते हैं, उससे भी हमारे को कुछ कह जाते हैं। यही इंगितेन चेष्टितेन निमिषितेन आचार्याणाम अभिप्राय लक्ष्यन्ते। केवल उनका कहने का तरीका यही नहीं होता जो सीधे तौर पर कोई बात कहते हैं, हैं? लक्षणा और व्यंजना का भी प्रयोग करते हैं वो। अभिधा में ही सारी बातें नहीं कहते, लक्षणा और व्यंजना में भी कहते हैं। और लोक व्यवहार में भी ये सारा होता ही है। केवल अभिधा नाम की ही वृत्ति नहीं होती, लक्षणा व्यंजना भी होती है। तो यहाँ पर उणादव बहुलम सूत्र बनाते हुए उन्होंने एक बात और कह दी कि ये जो अनुबंध है न कह गए आदि, इनको मैं अच प्रत्याहार में नहीं गिनता हूँ, अच प्रत्याहार में इनका ग्रहण नहीं करता हूँ, ये बात भी कह डाली उन्होंने। हाँ जी सुरेंद्र जी समझे?
जो उन्होंने सूत्र बनाया उणाद बहुलम, यदि ये ण क ग अच मानते ना आचार्य, कौन आचार्य? पाणिनि, तो उन अपने ही सूत्र में वो क्या करते यहाँ पर इको सूत्र करते ना, ण को अच मानते तो ऊ को वह आदेश कर देते, अच के पर रहते को यह होता है, ठीक है, यहाँ पर क के पर रहते ई को यह कर देते। सबको समझ में आ गई है? हाँ धर्मेंद्र जी आप बताओ क्या बता गया मैं?
अगर ये ण और क और ग ये सबको अगर मान लेते तो अच मान लेते तो इको एड़ची प्राप्त हो जाता।
हाँ अच मान लेते, ये इको सूत्र लगता।
जैसे उड़ा देव बहुलम में इको एड़ची सूत्र लग जाता।
हाँ
अगर इसको हम नहीं मान रहे हैं तो नहीं लग रहा है।
हाँ सही पूछ, समझ गए जी। तो इस तरह से आचारात और एक अप्रधान हेतु दिया है और एक लोप हो जाता है इनका, इसलिए नहीं होता। ठीक है, सबको समझ में आ गई। अप्रधान का मतलब होता है कि आचार्य प्रधान रूप से अचू को अच में पढ़ा है और न क ग को गौण रूप से पढ़ा है, और इन न क ग को हलू में पढ़ा है। हल कौन से होते हैं? हयवरट से लेकर के हल के लय तक जो वर्ण है वो हल हैं और ये अच हैं। तो प्रधान रूप से अचों को अच में और हलों को हल में पढ़ा है, ये दूसरा उत्तर है। अचों को प्रधान रूप से यहाँ पर पढ़ा है, गौण रूप से इनको, और गौण और मुख्य में, मुख्य में ही कार्य होता है, गौण में कार्य नहीं होता। ठीक है, एक न्याय है ऐसा लौकिक न्याय कि मुख्य और गौण दोनों उपस्थित हों तो कार्य जो होता है वो मुख्य में होता है, गौण में नहीं होता है। ठीक है, और तीसरी बात, इनका लोप हो जाता है इत संज्ञा होने से। जो मरने वाला होता है ना, वो किसी की प्रतीक्षा नहीं करता है कि मेरा ये काम शेष हो गया, ये बच गया, मैं थोड़ा सा और रुक जाता हूँ और मैं फिर जाऊँगा। हैं, जो जाने वाला होता है वो चला ही जाता है, वो प्रतीक्षा नहीं करता। तो ण कह गए आदि जो है ये जाने वाले हैं, चले ही जाते हैं, ये प्रतीक्षा नहीं करेंगे कि कुछ और काम करेंगे या नहीं करेंगे। तो इस तरह से इनका ग्रहण नहीं होता। एक बात और मैं बताना चाहता हूं,
ये बात तो जो केवल बीच में आने वाले अनुबंध है उनके विषय में ना, अंतिम वाला तो अपने आप ही आदि अंत्येन सहिता से ही उसका तो प्रसंग नहीं आता है ग्रहण होने का। जैसे आदि अंत्येन सहिता का हम अर्थ करते हैं, आदि वर्ण अपने अपने स्वरूप का ग्रहण कराता है और अंतिम वाले इस संजक के साथ मिल करके बीच वालों का ग्रहण कराता है, तो अंतिम वाले का ग्रहण तो सूत्रार्थ के अनुसार अपने आप ही प्राप्त नहीं हो रहा ना।
किसका
जैसे अच प्रत्याहार बनाया,
मैं ये कहना चाह रहा हूं, अंतिम वाला का तो नहीं हो रहा, न क और ग तीन का कह रहा हूं,
हाँ वो ठीक है, मैं तो यही पूछ रही थी कि अंतिम वाले का नहीं पा रहा ना, बस
अंतिम वाले का तो नहीं होगा।
अपने आप ही नहीं पा रहा अर्थ के अनुसार।
सूत्रार्थ के अनुसार।
आदि अक्षर अंतिम के साथ मिलकर बीच वालों का ग्रहण कराता है और अपने स्वरूप का। अंतिम के साथ मिलकर बीच वालों का ग्रहण कराता है तो ग, क और ण का ही तो पता है, च का तो अपने आप ही नहीं पता। आदि अक्षर अंतिम संजक के साथ मिलकर आदि वर्ण ग्रहण करा रहा है ये। अंतिम के साथ मिलकर ये आदि अक्षर जो अ है ना, ये बीच वालों का ग्रहण करा रहा है। ठीक है? और आदि वर्ण अपने स्वरूप का भी। आदि वर्ण दो काम कर रहा है। कब कर रहा है? अंतिम वर्ण के साथ मिलकर के। अंतिम क्या है? च है। तो अंतिम के साथ मिलकर आदि अक्षर बीच वालों का ग्रहण कराता है और अपने स्वरूप का। जब बीच वालों का ग्रहण कराता है तो यह प्रश्न उठेगा कि ण क ग का भी ग्रहण पाएगा अच कहने से। हैं? ण क ग का अच कहने से ग्रहण पाएगा तो क्यों नहीं हो रहा? तो उसका उत्तर यह है कि ये जो है आचार्य का व्यवहार हमको ये संकेत देता है कि नहीं होता अच के ग्रहण से ग्रहण, और इनका लोप हो जाता है तो ग्रहण कैसे होगा?
और यह प्रधान
और ये अप्रधान है यहाँ। अच के अंतर्गत इनका जो निर्देश किया है वो अप्रधान है। प्रधान तो इनका निर्देश हल के अंतर्गत है। हयव्रत लण यमगणनम उस उस अवधि के अंदर प्रधान रूप से पढ़े हैं ये। ठीक है?
जी।
ये प्रधान और अप्रधान वाली बात थोड़ी सी समझ में कम आई होगी। क्या आ गई?
और एक बार।
हाँ जी।
अभी प्रसंग चल रहा है अचों का तो आचार्य अच का ही इसमें लेंगे काम अच का ही लेंगे इसमें व्यंजन का नहीं लेंगे।
हम्म।
तो अभी प्रधान अच है और अप्रधान व्यंजन इसमें जो हल है जैसे ण क च।
हम्म ग ण क ग तीन।
हाँ जी।
अच कहने से ये अंतिम वाले तो वैसे ही नहीं हो रहा है। अंतिम वाला क्यों नहीं हो रहा?
संजय।
नहीं नहीं नहीं। आदि अक्षर अंतिम संजक के साथ मिलकर कौन? आदि वर्ण। अंतिम संजक के साथ मिलकर आदि अक्षर बीच वाले वर्णों का ग्रहण कराता है और अपने स्वरूप का। तो मैं कह रहा अंतिम अक्षर का तो वैसे ही ग्रहण नहीं हो रहा है।
ग्रहण पे केंद्रित होना पड़ेगा ना गुरु ग्रहण किस किस का करा
हाँ। किस किस का आदि अक्षर ग्रहण करा रहा है?
बीच वालों को और
बीच वालों का।
ग्रहण कर रहे हैं।
और अपने अपने स्वरूप का और
हैं? बीच वाले वर्णों का ग्रहण करा रहा है और अपने स्वरूप का, स्वम रूपम। तो ये आदि अक्षर अ है, बीच वाले ये सारे प्राप्त होने लगे तो क्यों नहीं होता? ये एक प्रश्न बन रहा था। तीन उत्तर दिए। आचार्य का एक तो व्यवहार से पता लगता है कि ग्रहण नहीं होता। क्या व्यवहार है? उणादो बोलम त्रिशिम ऋषि कृषे काश्य पश्य गमो रस्वाद जी गमुण नित्यम।
गसी गसोश्च गसी गसोश्च इनको
इणको में ई इण के पर रहते, बहुत सारे सूत्र मिलेंगे आपको। इनके व्यंजनों के पर रहते ई को इणची नहीं लगाया। कौन से व्यंजन? न, क और ग। ग का उदाहरण क्या है?
गसि गसोश्च गमो गमो नित्यम गमो नित्यम।
गमो रस्वादची अची के बाद है ना,
जी अची का ई और ग ई को या नहीं किया।
तो ये ग के पर रहते इस ई को ई को इणची प्राप्त है ना।
गसी गसोश्च में भी
गसी गसोश्च, गसी और ये गसो, गसी गसोश्च, ये ई है, ये ग है, ई को इणची प्राप्त है ना।
गसी का ई और ग।
इको यणची में भी तो गुरु जी ई और क आ गया है। इको यणची के अंदर ही।
हाँ वो भी आ गया, पर वो जो है उसको तो कोई ऐसे भी कह देगा निर्देश करने के लिए और स्पष्टता के लिए ऐसे ऐसे कुछ कह, कहने लगेगा। आचार्य कई सारी बातें ना स्पष्टता के लिए भी वो कार्य होते प्राप्त होते हुए भी नहीं करते, निर्देश करने के लिए भी नहीं करते। जैसे आयुण है, स्पष्ट निर्देश करने के लिए यहाँ संधि कार्य नहीं किया है। इसका एक उत्तर और भी है कि ये निपात हैं, यहाँ संधि कार्य क्यों नहीं हुआ अ ई और उ के बीच में?
ये अलग अलग निपात है।
अलग अलग निपात हैं ये अ ई उ, और निपात जो होते हैं निपात एका जनांग, एक सूत्र है निपात एका जनांग, वो कहता है एक अच वाले निपात प्रगृह्य संज्ञक होते हैं, प्लुत प्रक्रिया ची नित्यम, जो प्रगृह्य होते हैं उनको प्रकृति भाव हो जाता है।
की प्रक्रिया की प्रक्रिया
प्रकृति भाव का मतलब विकार नहीं होता है।
संहिता
एक प्रकृति होती है, एक विकृति होती है, विकार होता है। प्रकृति का मतलब अपने स्वरूप में ठहरना योगी की तरह, और विकार का मतलब परिवर्तन हो जाना, उसके स्वरूप में कुछ परिवर्तन आ जाना है। समझ गए? तो अ और ई में परिवर्तन नहीं आएगा, ऐसे ही रहेंगे बिल्कुल शांत, कुछ भी इसमें परिवर्तन नहीं आएगा। हैं? तो ये जो है ये भी एक प्रश्न बनता है यहाँ पर, आई उण में संधि कार्य क्यों नहीं होता? क्यों नहीं होता भाई?
जी निपात है।
हैं?
निपात।
किस सूत्र से?
निपात है गाना।
नहीं, निपाते का जनांक मैंने बतलाया कि ये सूत्र जो होते हैं ना, ये संज्ञा सूत्र हैं, परिभाषा सूत्र हैं, कोई विधि सूत्र है, तो कौन से सूत्र से कौन सी संज्ञा होती है? अब मैं पूछूँ कि जो है वृद्धि संज्ञा करने वाला सूत्र बताओ और आप कहने लगो वृद्धि रेची, तो गलत हो गया। वृद्धि रेची तो विधि सूत्र है, कार्य करने वाला सूत्र है। तो निपात संज्ञा करने वाला अलग सूत्र है, प्रगृह्य संज्ञा करने वाला अलग सूत्र है। ठीक है? प्रगृह्य संज्ञा करने वाला सूत्र है निपात एकाजनांग और निपात संज्ञा करने वाला सूत्र है चादय सत्वे। ठीक है? चादी एक गण है, च वा है अह इत्यादि सैकड़ों शब्द हैं उसमें।
जी। जी।
तो चादी गण में जो शब्द पढ़ दिए उनको निपात कहते हैं, यदि वो द्रव्य में वर्तमान ना हो, यदि उनका अर्थ द्रव्य ना हो।
निपात कहते हैं।
चादीगण में कुछ शब्द ऐसे भी हैं जो द्रव्य को भी कह सकते हैं, तो जब वो द्रव्य को कहेंगे तो उनका निपात नहीं होगा। जैसे एक पशु शब्द है चादीगण में, पशु का अर्थ जो है सम्यक भी होता है
पशु का पशु भी होता है।
और पशु का अर्थ पशु भी होता है। तो जो पशु अर्थ है ना पशु का, एनिमल, उसकी निपात संज्ञा नहीं होगी।
वो उसकी तो निपात संज्ञा नहीं पशु का अर्थ जब सम्यक लेंगे तो निपात संज्ञा होगी।
हाँ, सम्यक द्रव्य नहीं है। चादयो असत्वे, असत्वे का क्या अर्थ है संदीप जी? चादी निपात होते हैं असत्वे। असत्वे का क्या अर्थ है? यदि वे चादी शब्द द्रव्य में वर्तमान ना हो, सत्व कहते हैं द्रव्य को, ठीक है। असत्वे का मतलब अद्रव्य। चादी शब्दों की निपात संज्ञा होती है यदि वे द्रव्य में वर्तमान ना हो, द्रव्य को ना कहें, द्रव्य अर्थ वाले द्रव्यवाचक ना हो, ठीक है।
जी।
तो अब देखिए अच में, अच में जो है ना न कह ग का ग्रहण क्यों नहीं होता, ऐसी बात चलाई ना न कह गए का, तो न कह गए का अचु में प्रधान रूप से नहीं पढ़ा है, हलू में उनको प्रधान रूप से पढ़ा है, तो इसलिए हलू में ही इनका ग्रहण किया जाएगा, अचू में ग्रहण नहीं किया जाएगा।
ये हाँ तो ये हम्म, ये तो एक
इन्होंने ये कहा कि तीन हेतु हैं, जैसे आचरण से, अप्रधान होने से और लोप हो जाने से। किसके संदर्भ में ये बात कही गई है नकुल जी? ये तीन बात किसके बारे में कही गई है?
अच जो णा और का और ंगा जो इत संज्ञा इसके ग्रहण नहीं होते अच में।
हम्म, इनमें अच में ग्रहण नहीं होते और हल प्रत्याहार बनाएँगे तो हल में भी ग्रहण नहीं होते, वो अंतिम वाले तो उसकी जरूरत नहीं है। हल ग्रहण करने से जैसे हल प्रत्याहार बनाया हल एक प्रत्याहार बनाया, हयवरट। अब जो है हयवरट लण यमगणनम। अब कोई यूँ कहे
यम प्रत्याहार।
यम प्रत्याहार है तो यम प्रत्याहार में ण और ट इनका ग्रहण क्यों नहीं होता?
ये क्यों नहीं
तो इसका प्रत्याहार में ग्रहण का कोई प्रयोजन देना पड़ता है। जैसे कि इन्होंने एक बात पूछी थी, किसने पूछी थी कि आपने पूछी थी कि हकार जो है व्रट में भी पड़ा है और हल में भी पड़ा है, आपने पूछी थी दो बार, तो उसका प्रयोजन दिया जाता है कि भाई हल में तो इसलिए पड़ा है कि वो जो है कोई सूत्र, कोई कोई सूत्र देना पड़ता है ना हमारे को।
जी जी। हल में भी ग्रहण हो जाए।
जैसे जल में भी हकारा चाहते हैं।
जैसे झल में भी हकार को चाहते हैं और हश में चाहते हैं,
हाँ।
बल में।
हर्ष में भी चाहे।
अश में चाहते हैं, हस में चाहते हैं, अश प्रत्याहार में अश और हश हकार का ग्रहण चाहते हैं ना।
हाँ जी।
यदि पहले में ही करते तो इन्हीं में होता, और यदि कोई कहे कि दूसरे में कर देते, दूसरे में जैसे झल में हकार को चाहते हैं, केवल दूसरे में दूसरे में कर दे तो इसमें तो हो जाता, पर इसमें नहीं होता।
हम्म,
जबे घड़दस जब गड़दस खप चढ़ चढ़ता कपय ससर हल। यदि आगे वाले हकार को रख लेते, पहले वाले को नहीं रखते, तो झलो जली सूत्र में तो काम बन जाता, पर हसी चे सूत्र में कैसे काम बनता,
हम्म,
और भो भगो भगो पूर्वश योशी में कैसे कार्य चलता हमारा। यदि पहले में ही रख लेते तो झलो जली में, तो ऐसे प्रयोजन देने पड़ते हैं कि हमने पहले में ही ग्रहण क्यों किया, एक एक में ही ग्रहण क्यों किया, दूसरे में क्यों किया, ऐसे प्रयोजन देने पड़ते हैं। कहीं पर प्रत्याहार में किसी अक्षर को रखा है तो हरेक का कोई ना कोई प्रयोजन देना पड़ेगा हमारे को। जैसे प्रत्याहार बनाए हमने, तो किस प्रत्याहार में कौन से वर्ण रखे हैं उनके प्रयोजन देने पड़ते हैं। तो यहाँ पर ये यूँ कहेंगे कि भाई ये यम है, तो यम में ट और ण, ट और ण भी अक्षर आने चाहिए। तो यूँ कहेंगे कि ये तो फिर वही एक तो लोप हो जाता है इनका, इत संज्ञा हो जाती है, और कोई आचरण भी नहीं दिखाई देता कि ट ण को, ण तो आ ही गया है यहाँ पर, यम में ण तो आ ही गया है, ट की एक समस्या बनेगी।
हम्म,
जैसे यम कहेंगे ना, य व र ल य म ग ण न म, यम में नकार तो आ ही चुका है,
बस तो दोबारा ग्रहण करना
उसकी तो कोई बात ही नहीं है, दो बार ग्रहण कर लो, एक बार कर लो, उसमें क्या फ़र्क पड़ता है? समझ गए? यम प्रत्याहार कहने से जो ये णकार है ना, ये वाला णकार, यदि इसमें आ भी जाए तो कुछ दिक्कत होगी क्या? यम में तो ये णकार आ ही रहा है। अब ट की बात है, हैं? खब छठ थ चटतव में ट वहाँ पर पढ़ा है, फिर क्यों कहेंगे दोबारा इसमें यम में आए तो इसका कोई प्रयोजन देना पड़ेगा कि क्या प्रयोजन है?
वो सारी बात तो ठीक है गुरुजी, वो तो दो हेतु तो यहाँ लग रहे हैं, मैं वो बीच वाले के बारे में बात कर रही हूँ, वो यहाँ लगेगा कि नहीं लगेगा।
क्या मतलब इसमें तो इसमें अप्रधान फिर दूसरे तरीके से लगेगा, इस जिस तरह से यहाँ लगाया वैसे नहीं लगेगा, यूँ लगेगा अप्रधान कि भाई इनको अंतिम अक्षरों को प्रधान रूप से प्रत्याहार बनाने के लिए रखा ही नहीं।
जैसे वहाँ तो
चलो आगे बढ़ो, थोड़ा सा वास्तव में ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो फिर ये और वाले बिल्कुल ही हो जाएँगे, गायब हो जाएँगे। तो देखिए मैंने ये कहा कि इस संधि कार्य क्यों नहीं होता यहाँ पर, क्यों नहीं होता संधि कार्य? संधि जो है वो तो नित्य है, संधि में विकल्प तो है ही नहीं, तो ये क्यों नहीं होता? निपात एका जनांग इनकी निपात संज्ञा है, उसमें बहुत सारे शब्द पड़े हैं,
प्रगृह्य
क्या
चादर सत्व में बहुत सारे पड़े हैं, तो निपात संज्ञा हो जाएगी और निपात एका जनांग, एक अच वाले निपात की प्रगृह्य संज्ञा हो जाती है, इसलिए यहाँ पर प्रगृह्य संज्ञा होने से संधि कार्य नहीं होता। प्लुत प्रक्रिया चिन्ह में एक और सूत्र बना रखा है कि जो प्लुत होते हैं और प्रगृह्य होते हैं उनमें संधि कार्य नहीं होता, वो प्रकृति भाव, वहाँ पर प्रकृति भाव रहता है। ठीक है, वृद्धि रादेश का अर्थ हम कर रहे हैं अब। वृद्धि आत ऐच, ऐच का मतलब ऐ औ, तो इसका मतलब ये हुआ आ ऐ औ, इनकी वृद्धि संज्ञा होती है। यहाँ पर जो तकार पड़ा है ना, ये तकार किस लिए होता है, यहाँ कुछ भी ऐसे नहीं लगा रखा। तकार यदि प्रयोग किया है तो उसका भी प्रयोजन मिलेगा, ऐसे नहीं लगा दिया कि तकार यहाँ लगा दिया बस, उसका भी प्रयोजन ढूंढा जाता है, उसको भी तलाश करते हैं कि ये तय क्यों लगाया, तय का क्या मतलब। तो तय जो होता है वो इसके लिए तो हो नहीं सकता, आ के लिए। क्यों? क्योंकि तय इसलिए लगाया जाता है, तय लगाया जाता है तपरस तत्काल से, तकार लगाने का प्रयोजन ये होता है कि वो वर्ण जिसके साथ तय लगाते हैं वो उसी का ग्रहण कराए, उससे भिन्न काल वाले का ग्रहण ना होवे। भिन्न काल वाले का ग्रहण किससे पाता है रणजीत जी?
अनुदित सवर्ण से चा प्रत्यय।
हम्म। एक सूत्र है अनुदित सवर्ण प्रत्यय, वो कहता है अण अक्षर, अण में कौन कौन से आते हैं? अ,
ई उ ऋ ए ओ ऐ औ
ए ओ
हैं,
ल।
हाँ, यहाँ तक अण होते हैं। तो अण में जो आ जाते हैं वो सवर्ण के ग्राहक हो जाते हैं, और ये आ अण में आता नहीं है। इस सूत्र में जो अण पड़े हैं ना, यहीं पर ये सूत्र दीर्घ का ग्रहण नहीं करा देगा कि अण कहने से आप आ भी ले लो, हैं। इस सूत्र में अ के द्वारा ये कहा है अ ई उ अपने सवर्ण का ग्रहण करा देते हैं। ऐसा उल्टा नहीं होता है कि आ अ का ग्रहण करा दे। ये दो बात कही मैंने, अ तो आ का ग्रहण करा देगा पर आ अ का ग्रहण नहीं कराएगा। ई तो ई का ग्रहण करा देगा, ये वाला ई इसका ग्रहण नहीं कराएगा।
ये कैसे करेंगे?
क्या दिक्कत है?
क्यों नहीं कराएगा?
क्यों नहीं कराएगा? इसलिए कि अण में नहीं आते। अणवर्ण जो है वो अपने सवर्ण का ग्रहण कराते हैं।
फिर गुरु जी आत करने की क्या आवश्यकता थी फिर वहाँ पे? जब वो ग्रहण ही नहीं कराता आकार का तो आत नहीं करते
यही तो
हाँ, यही प्रश्न बनता है, उसका उत्तर दिया जाएगा।
वही कर देते।
यही प्रश्न बनता है, पहले प्रश्न समझ में आना चाहिए, प्रश्न समझ में आ गया तो उत्तर तो सरल हो जाता है। अनुदित सूत्र का अर्थ बताओ पहले। अण अक्षर और उदित अपने सवर्ण का ग्रहण कराता है। सवर्ण क्या होते हैं? तुल्यास्य प्रयत्नम, जो स्थान और प्रयत्न समान हो जिन वर्णों के, उनको सवर्ण कहते हैं। स्थान, वर्णोच्चारण शिक्षा में स्थान और प्रयत्न पढ़े। स्थान और प्रयत्न जिन वर्णों के समान होते हैं उनको सवर्ण कहते हैं। स्थान और प्रयत्न, तालु, मूर्धा, दंत, ओष्ठ, ये स्थान होते हैं ना, और प्रयत्न होते हैं स्पृष्ट, ईसत स्पृष्ट, विवृत, ईसत विवृत, संवृत, ये प्रयत्न होते हैं। बाह्य प्रयत्न सवर्ण संज्ञा में नहीं लिए जाते, आभ्यंतर प्रयत्न ही लिए जाते केवल। पढ़ ली वर्णोच्चारण शिक्षा सबने? एक आभ्यंतर प्रयत्न होते हैं, एक बाह्य प्रयत्न होते हैं, स्थान होते हैं। तो सवर्ण संज्ञा में स्थान और आभ्यंतर प्रयत्न लिए जाते हैं, बाह्य प्रयत्न नहीं लिए जाते। ठीक है, जिन वर्णों के स्थान और प्रयत्न समान होते हैं उनको सवर्ण कहते हैं। क्या कहते हैं? सवर्ण कहते हैं। जब सवर्ण होते हैं वे सवर्ण के ग्रहण, अण और उदित अक्षर सवर्ण के ग्रहण करा देते हैं।
जैसे अण अक्षर में ये वर्ण आते हैं ना, ये अपने सवर्ण के ग्रहण, इनके जो सवर्ण है, उनका ग्रहण करा देंगे। पर जो अण ही नहीं है, वो अपने सवर्ण का ग्रहण कैसे कराएगा ना? तो इन्होंने ये प्रश्न किया कि अण में तो आता नहीं ये आ तो इसमें सवर्ण ग्रहण की कोई संभावना नहीं। सवर्ण ग्रहण को रोकने के लिए तपार तपर किया जाता है। सवर्ण ग्रहण को रोकने के लिए तकार लगाते तकार तकार एक प्रकार की लगाम है। जब ज़्यादा कुछ करने लगे, वो ग्रहण कराने लगे तो तकार लगा करके सीमा बाँध देते हैं। जैसे कहीं पर आकार से आकार को ही ग्रहण कराना है तो कह देंगे, अतो विशेष अदेंग गुणा अतुत्सार धातु के मतलब ऐसे अ को ही लेना चाहते हैं तो क्या करेंगे?
तकार लगा देते हैं उसके।
तकार लगा देंगे। ये किस लिए लगाया तकार?
अपने
अणुदित सवर्णश्चा प्रत्यय से दीर्घ का भी ग्रहण होने लगा तो तपरस तत्काल से एक सूत्र बनाया और कहा कि जो तपर अक्षर होता है, वो
केवल अपने स्वरूप का ग्रहण कराता है।
केवल उतने ही काल वाले का ग्रहण होता है, अधिक काल वाले का ग्रहण नहीं होता। तत्काल, तपर वर्ण के काल वाले, काल के समान काल है जिसका ऐसे सवर्ण का ग्रहण होता है, उससे भिन्न काल वाले का ग्रहण नहीं होता। ठीक है? ये तपर का प्रयोजन है। अब ये यहाँ पर आ के साथ तपर किस लिए, तय किस लिए लगा है, ये प्रश्न हो रहा है। सवर्णियों का ग्रहण
करा सके।
तपर इसलिए लगाया जाता है, तत्काल सवर्णियों का ग्रहण और भिन्न काल वाले सवर्णियों का ग्रहण ना हो। हैं? एक तत्काल सवर्ण होते हैं, एक भिन्न काल वाले भी सवर्ण होते हैं। पूरी वर्णोच्चारण शिक्षा टिकी हुई है, जितनी स्पष्ट होगी उतना ही ये तीन सूत्र उतने ही अच्छे समझ में आते हैं। तुल्यास सवर्णम नाझलो दो तो ये अणुदित सवर्ण प्रत्यय। तपरस तत्काल स्थानांतरतम। पाँच सूत्र जो हैं, पूरी वर्णोच्चारण शिक्षा ऐसी होनी चाहिए, एकदम स्पष्ट। ऐसे ही, ऐसे टच करते ही पूरी एकदम चित्र आ जाए। जैसे वहाँ करते हैं ना, कंप्यूटर पर ऐसे उंगली मारते ही पूरा चित्र आ जाता है। तो ऐसे ही छूते ही पूरा चित्र आ जाए इन पाँच सूत्रों को, तब समझ में आएगा। वर्णोच्चारण शिक्षा का पूरा चित्र आ जाना चाहिए। मस्तिष्क पटल पर पूरा चित्र आ जाना चाहिए। हैं? आकार के कितने भेद होते हैं? ह्रस्व, दीर्घ, प्लुत भेद होते हैं ना? और ह्रस्व के कितने भेद होते हैं? आकार के जो है, ह्रस्व, दीर्घ, प्लुत तीन भेद होते हैं। और ह्रस्व आकार के छह भेद होते हैं। दीर्घ आकार के छह भेद होते हैं। प्लुत आकार के छह भेद होते हैं। है जी?
और अठारह भेद हो गए।
अठारह भेद भेद होते हैं आकार के, हैं? तो यदि हम तपर ना करें, तब तो अठारह के अठारह ग्रहण हो जाते हैं। तो तपर यदि नहीं लगाते तो सारे अठारह, मानी ह्रस्व, दीर्घ, प्लुत, इनका ग्रहण होगा। और यदि तपर लगा दें तो ह्रस्व कहने से ह्रस्व ही लिया जाएगा, दीर्घ कहने से दीर्घ ही लिया जाएगा। और प्लुत तो प्लुत की तो संभावना नहीं, प्लुत कहेंगे तो प्लुत ही लिया जाएगा, फिर वो ह्रस्व दीर्घ कैसे लिया जाएगा? यूँ समझ लो, जिसका उच्चारण करेंगे उसी का ग्रहण होगा ना। ह्रस्व कहेंगे तो ह्रस्व का ग्रहण, दीर्घ कहेंगे तो दीर्घ का ग्रहण, प्लुत कहेंगे तो प्लुत का ग्रहण होगा। और यदि तपर लगा दें तब ये स्थिति बनेगी ना। तपर लगा दें तब ये स्थिति बनेगी, और तपर यदि ना लगाएँ तो एक को कह देने से सारे उसका परिवार ले लिया जाता है। एक को कहा सारा परिवार ले लिया जाता है।
इको यणची जैसे
जैसे इको एणची में है, इक कहा, इक का मतलब
ई दीर्घ ई भी हो जाएगा।
तो ये चार है ना इक कहने से, पर दीर्घ ई भी ले लिया जाएगा, दीर्घ उ भी ले लिया जाएगा, दीर्घ री भी ले लिया जाएगा, और री जो है दीर्घ होता नहीं है, तो ये सब ले लिए जाते हैं ना।
री होता ही नहीं।
अच कहने से भी सब ले लिए जाएँगे, दीर्घ आ, दीर्घ ई, दीर्घ उ, अच के परे रहते कह रहे हैं ना, सब ले लिए जाएँगे। पर कहीं तपर कर देते हैं तो उसी का ग्रहण होता है, उसके जो भेद प्रभेद होते हैं वो सब नहीं लिए जाते।
उसके छह का ग्रहण होगा उदात्त स्वरित का भी और अनुनासिक।
हाँ, सानुनासिक निरुनासिक
जो समान काल वाले।
समान काल वाले जो हैं उनका ग्रहण होता है। तकार यदि होता है तब तो उन्हीं का ग्रहण होता है, और यदि तकार नहीं होता है तो अण अक्षर जो होते हैं वो अ ई उ री री के रूप में यदि पढ़े हुए होते हैं तो सवर्ण ग्रहण हो जाता है, और यदि तपर कर देते हैं तो उसी का ग्रहण होता है, सवर्ण ग्रहण नहीं होता है। तो यहाँ वृद्धिरादेश में जो आत के साथ जो तय लगाया है, यहाँ पर ये आ अपने सवर्ण का ग्रहण करा ही नहीं सकता, क्योंकि अण अक्षर सवर्ण ग्रहण कराते हैं। अण जो अक्षर होते हैं वे सवर्ण ग्रहण कराते हैं, ठीक है। तो अण में ये आ आता नहीं है, इसलिए सवर्ण ग्रहण नहीं करा सकता था। फिर भी यहाँ पर आ को तपर किया है तो इसका कुछ प्रयोजन है। इसका प्रयोजन ये है कि इस आई और औ को तपर देखना चाह रहे हैं आचार्य। आ के साथ में लगा हुआ तकार, इससे परे अक्षर जो आई और औ है ना, ये तो अण में आ जाते हैं ना, ए ओ आई औ, ए, ओ, आई, औ, ये तो अण में आ जाते हैं ना, तो इनको तपर करना चाह रहे हैं। इनको तपर करने से क्या लाभ होगा? ये आई औ जब द्विमात्रिक होंगे तो इन्हीं की वृद्धि संज्ञा होगी। ये यदि त्रिमात्रिक चतुर्मात्रिक होंगे तो उनकी वृद्धि संज्ञा नहीं होगी। वृद्धि रेची कहता है कि वृद्धि हो, अ और आई के स्थान में वृद्धि हो, तो ये जो है ये एक मात्रिक है ना आकार, और ये आई द्विमात्रिक है, और स्थानांतरतम एक मात्रिक और द्विमात्रिक के स्थान में जब आई वृद्धि होगी, अ और आई के स्थान में वृद्धि क्या होती है पूछे तो आई होती है। अब ये जो आई है अ और आई के स्थान में हुआ है तो त्रिमात्रिक होना चाहिए ना अंतरतम। इसके स्थान में जब वृद्धि होगी तो ये भी ऐसी होनी चाहिए ना जैसा स्थानीय है वैसा आदेश होना चाहिए। स्थानीय में तीन मात्रा हो जाती हैं तो आदेश में भी तीन मात्रा होनी चाहिए। हैं? मात्रा का मतलब समझते हो? जैसे अ एक मात्रिक है, आ द्विमात्रिक है और ये आ त्रिमात्रिक है, तो इस तरह से ए, ए द्विमात्रिक है और इसको यदि प्लुत कर दें तो ये त्रिमात्रिक है। आई ये द्विमात्रिक है और ये वाला ये त्रिमात्रिक हो, तीन मात्रिक है ये। मतलब इसके उच्चारण में यदि एक सेकंड लगता है, न, दो सेकंड लगते हैं तो इसके उच्चारण में तीन सेकंड लगना चाहिए, ठीक है। और ओ ये द्विमात्रिक है और ये ओ इसका उच्चारण में तीन सेकंड लगना चाहिए। तो ये द्विमात्रिक है अर्थात दो सेकंड से बोला जाता है, ये एक सेकंड, और इनको मिला दें तो ये तीन सेकंड से बोलना चाहिए, किंतु दो सेकंड वाले की ही वृद्धि संज्ञा होगी। तपर कर दिया ना, तपर कर दिया तो जितना इसका उच्चारण काल है उतने की ही वृद्धि संज्ञा होगी। दो सेकंड वाले की ही वृद्धि संज्ञा होगी, तीन सेकंड वाले की वृद्धि संज्ञा नहीं होगी।
इसको तपर कैसे
तय से परे जो उसको वो भी तपर। तपर शब्द के दो अर्थ होते हैं समास के भेद से। तपर शब्द में यदि हम तय परे है जिससे बहुव्रीहि समास करेंगे तो आ को तपर कहेंगे। तय परे है जिससे बहुव्रीहि करेंगे तो आ तपर है, और यदि तत्पुरुष करेंगे तो ऐच तपर है। ऐसा समझिए।
यहाँ दोनों अर्थ लिए।
यहाँ पर एक एक अर्थ तो जरूरत नहीं है, इसलिए यहाँ पर आई और औ के लिए तपर है ये बताया जाता है।
से।
आइयो के लिए जब तपर का अर्थ तब कैसे होगा गुरुजी समास तक
तात पर तपर, पंचमी तत्पुरुष। तात पर तपर, तैसे परे जो वो तपर। हम्म? अदेंग गुणा में जो अत एंग, यहाँ पर दोनों समास लिए गए हैं। अदेंग गुणा में जो ये तप तय लगा हुआ है ना, यहाँ पर दोनों समास लिए गए हैं। तय परे है जिससे बहुब्री समास से तो अ को तपर कहेंगे, और तय से परे पंचमी तत्पुरुष के अनुसार एंग को तपर कहेंगे। तो यहाँ तो दोनों अक्षरों, दोनों तरफ़ तय का संबंध लग रहा है। तय का संबंध पहले के साथ भी है, बाद वाले के साथ भी है, पर वृद्धिरादेश में तय का संबंध बाद वाले के साथ है, पहले वाले के लिए ज़रूरत नहीं है। लगा दें तो कोई समस्या नहीं है। ये जो तकार है, इसको यदि इसके साथ लगाएँ तो तय परे है जिससे वो तपर, तो इससे हमारा कोई प्रयोजन सिद्ध नहीं हो रहा है। इसलिए जो प्रयोजन सिद्ध हो रहा है उसी के लिए मान लेते हैं कि तात्पर तपर इसके अनुसार ये जो तकार है, और इससे दूसरा एक प्रयोजन भी सिद्ध होता है। दूसरा प्रयोजन ये सिद्ध होता है कि आ और आई में संधि कार्य भी रुक गया। ये जो तय है उच्चारण सौकर्य भी हो गया है, बोलने में मतलब सुविधा भी हो गई है। तय लगाने से तय को तो दय हो जाएगा जलाम से सुनते, आदईच बोलने में भी सुविधा हो गई, और ये जो तकार है इससे आई और औ को भी तपर कर दिया। ये दकार नहीं है, तकार है। मूल रूप में आदैच बोलते हैं ना, बोलने में तो आदैच बोलेंगे, पर ये मूल रूप में क्या है ये देखना पड़ेगा। मूल रूप में क्या है ये तकार है, ठीक है। सांघितिक बोलते हैं इसको, सांघितिक दत्त हो रहा है, मानी जो दकार हो रहा है वो संहिता के कारण हो रहा है। हाँ, ये बात किसी को समझ में ना आई हुई बोलिए, जिसको भी नहीं आई वो बोल दो निसंकोच।
ये जो अधिक गुणा वाला वो नहीं समझ में जैसे कि उसके भी पर उसको मान लेते हैं उसके पर दूसरा अर्थ मान लेते हैं ये नहीं समझ में आया।
ये जो तपर है ना यहाँ अदेंगुणा में, तपर का दो अर्थ हैं, तपर के दो अर्थ हैं, क्या क्या?
जी।
तय परे है जिससे, बताओ किससे?
हाँ।
ऐसे। तो तपर का एक अर्थ के अनुसार ए को तपर कहेंगे, और तपर के दूसरे अर्थ के अनुसार एंग को तपर कहेंगे।
से परे।
तैसे परे, तय के परे परे मानी पश्चात। हाँ तय के पश्चात जो है वो तपर। हाँ रणजीत जी समझे? क्या बताया?
त से परे जो है वो तपा ए है और ओ है।
तय से परे क्या है? एंग।
ए।
एंग। एंग का मतलब ए ओ। तय से परे एंग है और यहाँ पर तय से परे क्या है? ऐच। तय से परे वृद्धिरादेश सूत्र में ऐच है ना? तो तय से परे ऐच तपर है। तपर तो ये आ भी है, पर इसलिए इसको नहीं मानते कि इससे कोई प्रयोजन सिद्ध नहीं हो रहा है। मतलब आ आ को भी तपर कह सकते हैं, पर आ को तपर का यदि कोई प्रयोजन ढूंढोगे तो मिलेगा नहीं। यूँ कहेंगे कि आ को तपर करने से क्या प्रयोजन पूरा करोगे? तो कोई प्रयोजन नहीं है। आ को तपर करने से प्रयोजन क्या होता है? जैसे यहाँ पर अ को तपर करने से प्रयोजन हमारा है, ह्रस्व आकार का ही ग्रहण हो। इस आकार से यदि यहाँ तपर नहीं लगाते ना तो पता क्या होता? दीर्घ आ की भी गुण संज्ञा हो जाती, प्लुत आ की भी गुण संज्ञा हो जाती। यदि यहाँ तपर नहीं लगा, तकार नहीं करते, तकार का प्रयोग नहीं करते तो अ के द्वारा दीर्घ और प्लुत भी गृहित हो जाते और गुण संज्ञा जो कर रहे हैं ना, वो अ की भी होती, आ की भी होती और आ प्लुत की भी होती। यदि इसको तपर नहीं करते तो दीर्घ तो है ही ये, प्लुत की भी गुण संज्ञा हो जाती, प्लुत की भी गुण संज्ञा हो जाती। अब क्या होगा? सिर दीर्घ की ही गुण संज्ञा होगी।
अभी ह्रस्व की भी नहीं कर सकते गुण संज्ञा इसमें।
ह्रस्व का तो ग्रहण कैसे करोगे? जैसे हमने कहा अदेंग, ह्रस्व तो होते ही नहीं ये,
ये तो होते
हैं?
नहीं होते।
ए ओ दीर्घ ही होते हैं, ठीक है। तो वृद्धिरादेश के साथ मैंने अदेंग गुणा का भी त का प्रयोजन बताया है। वृद्धिरादेश बताते बताते अदेंग गुणा का भी तपर का प्रयोजन बता दिया कि अदेंग गुणा में जो ये तपर करण है, ये जो तपर करण है ये सर्वार्थ है। सर्वार्थ का मतलब उभयार्थम है। योग दर्शन का एक सूत्र मैं इस, इसके द्वारा जो व्याकरण पढ़े हुए होते हैं ना, उनके द्वारा एक योग दर्शन का सूत्र समझाता हूं।
दृश्य दृश्य संयोगो
दृष्टि दृश्योपरक्तम
चित्तम सर्वार्थम।
चार बाईस है या तेईस है, कुछ ऐसे ये सूत्र। चौथे पाद का बाईस तेईस नंबर सूत्र है। दृष्टि दृश्योपरक्तम चित्तम सर्वार्थम। जो चित्त होता है वो दृष्टा से भी उपरक्त होता है और दृश्य से भी उपरक्त होता है। इस तरह से सर्वार्थम, सर्वार्थम माने उभयार्थम। हमारा जो चित्त है, मन है, अंतःकरण है, वो दृष्टा से भी उपरक्त हो सकता है और दृश्य से भी उपरक्त हो सकता है। ऐसे ही उपरक्त का मतलब जैसे कि एक कोई मणि है और मणि के पास लाल फूल रख दिया, सफेद मणि हो और लाल फूल उसके पास रख दें, तो यूँ कहेंगे कि ये लाल रंग से उपरक्त हो गई मणि, ये है उपरक्त। हैं? जैसे सफेद कपड़े में जब हम लाल गुण डाल देते हैं तो लाल गुण से उपरक्त हो गया वस्त्र, समझ गए? तो हमारा जो चित्त है वो दृश्य से भी उपरक्त होता है, विषयों से, संसार के विषयों से भी उपरक्त होता है, और दृष्टा से भी उपरक्त होता है। का मतलब है दृष्टा के साथ भी एक रूप हो जाता है और दृश्य के साथ भी एक रूप हो जाता है, ऐसा बताया। तो यहाँ पर, यहाँ पर जो ये तकार है, ये सर्वार्थम, ये लिखा है कि ये तय अ के लिए भी है, एंग के लिए भी है। और वृद्धिरादेश में जो आ, आत ऐच, वृद्धिरादेश में जो तकार है, ये सर्वार्थ नहीं है, ये ऐच के लिए, ऐजर्थम। ये तपरकरण जो है ऐच के लिए है, आ के लिए क्यों नहीं है?
आवश्यकता
आवश्यकता नहीं है। तो इस तरह से इसको समझना है। तो हमारा सूत्र जो है वृद्धि आदेश, आदेश में प्रथमा का एक वचन है और ये समास है समाहार द्वंद्व। आच ऐच इति समाहार द्वंद्व में चकार चकार का प्रयोग किया जाएगा। तो आदेश जो है ये नपुंसकलिंग एक वचन का रूप है, ये नपुंसकलिंग एक वचन का रूप है। कोई कोई इसको त्रिपद सूत्र भी मानते हैं, तीन पदों वाला। वृद्धि एक पद,
आठ प्रथमा का एक वचन ऐच प्रथमा एक वचन।
आत प्रथमा एक वचन और ऐच प्रथमा एक वचन, ऐसे तीन पद हो गए। तो फिर तीन पद मानेंगे तो समास नहीं होगा, दो पद मानेंगे तो इसको समास मानना पड़ेगा। अर्थ में कोई अंतर नहीं पड़ता है, अर्थ तो वही होगा। आ, आई, औ, इनकी वृद्धि संज्ञा होती है। आ, आई, औ की वृद्धि संज्ञा होती है।
समाहार द्वंद्व और इतरेतर योग द्वंद्व दो प्रकार का द्वंद्व होता है। इतरेतर योग का मतलब होता है एक दूसरे के साथ योग, और समाहार का मतलब बहुत सारी चीजों का एक समाहार कर देते हैं, समूह बना देते हैं। इतरेतर योग द्वंद्व में द्विवचन बहुवचन होता है, और लिंग कैसा होता है? परवलिंगम द्वंद्व तत्पुरुषो, बाद वाले शब्द के अनुसार लिंग होता है। ठीक है, तो अपना सूत्र ये हो गया, आ आई औ की वृद्धि संज्ञा होती है। देखो संज्ञा संजी निर्देश में षष्ठी भी होती है, प्रथमा भी होती है। जैसे हम यूँ कहें, इस पदार्थ का वृक्ष नाम है, इस चीज को डस्टर कहते हैं, इस चीज का डस्टर नाम है, इसका ऐसे भी बोलते हैं, षष्ठी विभक्ति का भी प्रयोग करते हैं और प्रथमा से भी कह देते हैं। और इतरेतर योग शब्द का अर्थ है एक दूसरे के साथ योग, इतर इतर योग, इतर इतर योग, तो इसका मतलब है एक दूसरे के साथ योग, एक दूसरे के साथ योग। जैसे राम लक्ष्मण, तो राम का लक्ष्मण के साथ योग, लक्ष्मण का राम के साथ योग, इस तरह से कहा जाता है। दोनों को एक दूसरे के साथ संबंध बना करके कहा जाता है। हाँ? समूह के रूप में नहीं कहते, एक दूसरे के साथ संबंध जोड़ करके बात को कहते हैं। तो एक बात अब और रह गई, एक होते हैं शाला जैसे शब्द मिलेंगे आपको,
माला।
शाला माला, और एक ऐसे होंगे शब्द जैसे पच धातु है और णुल प्रत्यय करेंगे और पच से फिर पाँच बनाएँगे। यहाँ पर तो पहले से ही आ मौजूद है, यहाँ पर वृद्धि शब्द के द्वारा आ आया है, तो ये कहेंगे कि ये जो आ है ये तो तद्भावित है और ये अतद्भावित है। तद्भावित अतद्भावित ये दो शब्द जो है ना आपको समझने पड़ेंगे। अतद्भावित आ और ये तद्भावित, चाहे तद्भावित आ हो चाहे अतद्भावित आ हो, इसी तरह से आई औ, तद्भावित आई औ हो या अतद्भावित आई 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 औ हो, उनकी वृद्धि संज्ञा हो जाती है। तत् मानी उसके द्वारा, वृद्धि शब्द के द्वारा भावित उत्पादित, वृद्धि शब्द के द्वारा भावित, उत्पादित, तद्भावित। और अतद्भावित माने स्वतः ही मौजूद हो, वृद्धि शब्द के द्वारा नहीं। हाँ? जैसे शाला एक शब्द है, हमने ऐसा नहीं बनाया कि शल धातु थी और ण प्रत्यय किया और शल से ये शाल बन गया और ण का अ मिल गया इसमें, फिर टाप किया। इस तरह से शाला शब्द नहीं बना रहे हम। ठीक है? शल धातु से ण करके ण अतोपधाय वृद्धि हो गई, शाल बन गया, शाला बन गया, ऐसा नहीं। शाला एक शब्द है, बस। मल धातु से माला नहीं बना रहे, माला एक शब्द है, ऐसा मान रहे हैं। यदि मल धातु से या शल धातु शाला माला बनाएँगे, ये भी तद्भावित होंगे। ठीक है? तद्भावित कहते हैं वृद्धि शब्द कह करके, वृद्धि शब्द के द्वारा जहाँ आ, आई, औ आते हैं, वे तद्भावित। और वृद्धि शब्द के द्वारा जहाँ नहीं आते, पहले से ही शब्द में मौजूद रहते हैं, वो अतद्भावित। तो सूत्र का पूरा अर्थ हुआ, आकार, ऐकार, ओकाराणाम तद्भाविता नाम अतद्भाविता नाम च वृद्धि संज्ञा भवती। आकार, ऐकार, औकार तद्भावित हो या अतद्भावित हो, वृद्धि संज्ञा हो जाती है, हैं? तो ये सूत्र का अर्थ हो गया। उदाहरण है, बहुत सारे उदाहरण हैं, दो दो तीन मैंने दिए हैं अभी अभी। एक तो उदाहरण दूँगा मैं कृदंत के,
गुरु जी जैसे तद्भावित अतद्भावित में आ होता है वैसे ऐ और औ भी होते हैं।
हाँ जी, और दूसरा उदाहरण वो तो बताया मैंने, ऐसे आ आई ऐकार ओकार भी इसी तरह से मिलेंगे। एक तद्धितांत और तीसरा समास। ये अभी जो आप सूत्र पढ़ रहे हो ना, लगभग छह सूत्र तक, वृद्धिरादय चदेंगुणा इको गुण वृद्धि न धातु लोपार धातु के कंगति च दीधिवे विटाम, यहाँ तक कृदंत तद्धितांत और समास की सिद्धियाँ और तिंगंत की भी एक एक कृदंत तिंगंत और तीसरा तद्धितांत और चौथा समास। चार प्रकार की सिद्धियाँ आपको बताएँगे और उनमें इन सूत्रों को घटाएँगे। कृदंत के उदाहरण क्या क्या हैं देखो। कृदंत के उदाहरण बनेंगे जैसे भाग है, त्याग है, राग है, याग, ऐसे बहुत सारे शब्द बन जाएँगे हैं। पाक है और दूसरे पाठ, पाचक है, पाठक है, तीसरे टाइप के कारक है, चौथे टाइप के नायक है और चायक है, वो तो गुण के हैं। और ये तिगंत के उदाहरण हो जाएँगे अचई शीत।